गुड मार्निंग स्टुडेंट मैं इरसाद अभमद परिच्छा प्लस में आप सबका स्वागत है आज जो शुरू होने वाला है आधुनिक भारत का इतिहास बंगाल में ब्रिटिस्ट इस्ट इंडिया कंपनी की अस्थापना बंगाल में तो समझेए कि पढ़ने से पहले इ अपने समकालीन राजियों में सबसे समरिध राज था बंगाल ठीक क्योंकि बंगाल प्रिश्डेंसी के अंदर समझेए कि बिहार उडिशा आता था तो समझेए कि बंगाल से ब्यापार करने के लिए भी ब्यापार करने के लिए भी अंग्रेलों की अधिक सुधा थी और सम समझे कि कई उसमें कई छोटे छोटे तनाव के कारड वो विखर जाता है ठीक तो विखरता क्या है फिर देखिए आपको आज जो पढ़ना है ध्यान देजिएगा आज को आपको जो पढ़ना है बंगाल में बंगाल के नवाप अब ध्यान देजिएगा आपको यह बता चुके हैं बस थोड़ा सा पीछे जाएए देखिए यहां पे तो इसमें देखिए आपको जो पढ़ना है ठीक तो बंगाल के संस्थापक बतायत ना बंगाल के संस्थापक का उन थे तो बंगाल राज के संस्था संस्थापक और समझे इसमें जो पढ़ना है जो राजा के बारे में पढ़ना है बंगाल के नवाब के बारे में पढ़ना है यह समझे जो मुर्शित कुली खाते उनको समझे कि मुहम्मद शाहरंगीला उनको समझे कि बंगाल में न्यूक्त करते हैं और यह समझे कि अपने आपको सोतंत्र घोसित कर लेते हैं कौन मुर्शित कुली खां ठीक तो समझे कि यह भी नवाब थे फिर बंगाल के अंतिम सुविदार यानि कि बंगाल सोतंत्र हो जाता है बंगाल के अंतिम मुगल सुव अलिवर्दी खान होते हैं ठीक अलिवर्दी खान तो अलिवर्दी खान के बारे में भी बताएंगे भी अलिवर्दी खान के बारे में बताएंगे पहले सुन लेजिए आपको जैसे माल लेजिए सबसे पहले मुर्शीद कूली खान अब देखिए ए हो गए इनको ज़्यादा जानना है अब देखिए दूसरे अलिवर्दी खान अब ध्यान देज़ेगा बीच में तो आउर आते हैं बीच में दो आ रहाते हैं सुजाओ दीन ध्यान देखिए आते हैं और एक सरफराज खा आते हैं तो उसका कोई बहुत मतलब का नहीं है फिर देखिए आपको पढ़ना है सिराजुद दौला सिराजुद दौला सिराजुद दौला फिर मेर जाफर मीर कासिम फिर अगेन मीर जाफर आते है नजमуд दवला अब ध्यान देजी क्या है अली वर्दी खा अली वर्दी खाँ कวन होते हैं अब समझे कि बंगाल के संस्थापक मुर्षित उली खाँ करते हैं किसके सासनकाल में करते हैं मुहमाद शाह रंगीला अब देखी यहां से ले करके ध्यान दिजीगा यहां तक समझे कि यह क्या करते हैं अलिवर्दी खां मुगल सामराज जो होते हैं मुगल रिक्सासक जो होते हैं मुहमाद शाह रंगीला ठीक उन्हें कि 1740 इसमिश से 1756 इसमितल कि इनका कारे काल अलिवर्दी खां का कारेकाल तो यह क्या करते हैं कि जो नजराना देते हैं बंगाल के दिवान दाते हैं फिर यह सुदार बना दिये जाते हैं अलीवर्दी खा, ठीक, तो ये क्या करते हैं कि मुगल सामराज, मुगल सामराज, मुहममचतार अरंगीला को 20 लाख के बदले 30 लाख देते हैं, 30 लाख देते हैं दिवान बनाने के लिए, ठीक वहां कर वसूल करके राजस वसूल करके इनको गद्धी पे बैठने से पहले 30 लाख रुपए देते हैं फिर क्या करते हैं कि समझे कि जब गद्धी पे बैठ गये तो इनको 2 लाख का नजराना पेस करते हैं किसको मुर्शित कुली खा को मुष्चित इनको अलिवर्दी खा देते हैं मुखमद्शारंगिला को क्योंकि ये समझ चुके थे ये पैसे के भूखे हैं कौन? मुखमद्शारंगिला मुखमद्शारंगिला के बारे में आपसे बताये थे नकारा निकम्मा समझिये की कि इतना ज़्यादा हो थे कि इस्त्री वेस में समझिये की साड़ी पान करके इस्त्री वेस बुसा पान करके नग नहो करके दरबार में नाचते थे ठिक मुखमद्शारंगिला तो ये समझ गये थे किसको? अलिवर्दी खाम उम्मत सारंगीला को समझ गए थे अब देखिए ध्यान दिजीएगा अलिवर्दी खाम जब सासक बनते हैं तो समझेए कि बाद में क्या करते हैं इसको बहुत ज़्यादा उम्मत अब ध्यान दिजीएगा लेकिन इसको जरूर्द देखिएगा कि अलिवर्दी खां से जो question आता है अभी बता रहे हैं देखिए कि अलिवर्दी खां जो है इनको घूस दे करके यानि कि घूस दे करके सासक बनते हैं कहां का बंगाल के नवाब बनते हैं कौन अलिवर्दी खां यानि कि एकर question आजाए घूष दे करके बंगाल का नवाप कौन बनते हैं तो अलिवर्दी खा बनते हैं ठीक अब देखें अलिवर्दी खा Jesús अलिवर्दी खा के समय अंग्रेज थे तो यह क्या कहेते यह comment की इनके यह जो है अंग्रेजों की तुलना अलिवर्दी खान जो है अंग्रेजों की तुलना मधुमक्यों से करते हैं कौन? अलिवर्दी खान यह कहे थे अगर हम अगर हम इनको मतलब अंग्रेज को ना छेड़ें मतलब उनमें कोई हच्चयब ना करें जैसे ओं कर रहें उनको करने दें यानि कि उनको ना छेड़ें तो ओ हमें शहद देगे अगर उनको हम छेड़ते हैं तो ओ हमको काट-काटके मार देंगी घिक यह इनी का कमेंट है फिर ध्यान देजीएगा फिर जब इनकी मृत्य होती है तो इनके समझे कोई पुत्र नहीं होते हैं किसके सिराजु अलिवर्दी खांके मातर तीन पुत्रिया थी ठीक तो वो समझे कि ये जो हैं सिराजु दौला फिर आते हैं सिराजु दौला इनके दोहित्र यानि इनके नाती थे किसके अली वर्दी खांके ठिक अली वर्दी खांके सिराजु दौला जो थे वो इनके नाती थे सिराज साब यानि दोहित्र बेटी का पुत्र थे तो ये क्या कहे थे समझे जब जीवीत थे तो एक थी घसीटी बेगम घसीटी बेगम इनकी पुत्री थी और इनकी मौसी थी सिराजु दौला की घसीटी बेगम अब घसीटी बेगम समझे कि कुछित्र महिला थी अब ओ क्या करे सत्ता अपनाने के लिए समझे कि इनको इन से चाल चलती है तो यह क्या करते हैं सिराजु दौला उनको मार देते हैं मरवा देते हैं किसको गसिटी बेगम को अपने मौसी को ठीक फिर देखिए जो सिराजु दौला के बारे में सबसे ज़्यादा हमको जो फोकस करना सिराजु दौला पे ठीक ध्यान देखा सिराजु दौला के कारेकाल में क्या क्या हुआ कि हैं इन पे बहुत ज़्यादा हम जोर दे रहे हैं तक कारेकाल था लेकिन एक साल में क्या हो गया कि समझे इनको याद किया जाता है तो इन्हीं की एक साल में क्या हुआ कि समझे की अंग्रेज भारत में अपना कदम रख लिए यानि की ध्यान देजिए जब एज आते हैं कौन सिराजु दौला सिराजु दौला बंगाल जाते ह बंगाल को जीत करके वहां का समझे कि बंगाल का नाम अली नगर रख देते हैं ठीक अब ध्यान देजीगा ठीक तो इनके समय में समझे कि एक हालवेल थे हालवेल तो जब पराजित हो गए थे सिराजुद दौला से बंगाल में तो ये समझे कि हालवेल 146 लोगों को लेकर के इनके दरबार में पहुचे सिराजुद दौला को तो ये क्या करते हैं सिराजुद दौला साथ की देखिए काल कोटरी की घटना इसी को ब्लैक होल की घटना कहाते हैं कब होई थी 20 जून 1756 इस भी में ध्यान दिजीगा काल कोटरी घटना ये हालवेल साथ को क्यों बता रह हैं कि हालवेल समझे की 146 में थे तो सिराजुद दौला क्या करते हैं 146 लोगों को 146 लोगों को एक समझे की 18 गुड़े 14.3 14 फुट रूम मतलब घर में 148 दसमलो 14 यानि की 18 फुट लंबाई और 14 फुट चौड़ाई वाले रूम में जिसमें समझे कि हम आप रह रहे उससे थोड़ा सा बड़ा ठिक 146 लोगों को उसमें कैद कर लिए तो उसमें क्या थे हालवेल भी थे इसी को कहा जाता है जो इसकी घटना का वडन किया है तो हालवेल किया है तो ध्यान दिजिए इनको रात में बंद कर दिया जाता है 146 लोगों को तो इसमें से सुबह में 123 लोगों की मृत्य हो गई और मातर 23 लोग जीवित बचे इस 23 लोगों में हालवेल भी थे ठीक इसलिए माना जाता है ब्लेक होल की घटना ठीक इसकी डेट है 20 जून 1756 में ठीक जब ब्लेक होल की घटना हो गई तो यह क्या करते हैं फिर उहां से समझेए कि जो इस समय बंगाल में कलाईव आते हैं और समझेए कि उनके साथ रहते हैं वाट्सन ठीक तो कलाईव और वाट्सन दोनों मिल करके फिर सिराजु दौला को हरा करके उनके उपर सर्त रखते हैं ठीक इनको हला कर हरा करके एक सिक्वेश में देखिए काल कोट्री की घटना हो ठीक काल कोट्री की घटना हो गई जिसमें से समझेए कि 146 लोग थे diet question पूछेता है कितने लेप थे 146 लोग थे सबसे ज़धा जो question पूछा है काल कोट्री की घटना पे एस sequence में भी और पूछा है काल कोट्री घटना का वाडन काउन किया है तो हाल्वेल साब किये हैं जे फूरा नाम है J Z Haloney ठीक, पूरा नाम है J Z Haloney एही समझी ये काल कोटरी घटना की अब देखी, काल कोटरी की घटना जब हो जाती है, ठीक फिर क्या होता है, काल कोटरी की घटना के बाद, अंग्रेत जो थे कलाईव और वाटसन इनको पराजित करके एक संधी समझे इनके उपर आरोपित करते हैं किसके उपर? सिराजुत दौला के उपर तो वो संधी कहों थी? आपसे बताये थी नब बंगाल जीतने के बाद बंगाल का नाम सिराजुत दौला समझे अली नगर रख देते हैं तो समझे अली नगर की संधी होती है एक सिक्वेंज में देखिएगा अली नगर की संधी होती है अली नगर की संधी होती है घ्हांद जीएगा ये 20 जून 1756 में तो अली नगर की संधी होती है 9 फरावरी 1757 वीकू घंद जी का 1757 को अलिनगर की संदी होती है ठीक किसके किसके मद सिराजु दौला और कलाईू और वाट्सन के मद्य होती है कलाईू कौन रहता है वाट्सन कौन रहता है वाट्सन समझे कि इनकी जल सेना का नौ सेना का नेतरूत करता है वाट्सन और जो कलाईू रहते हैं वो पैदल हो यानि थल सेना का वो नितिर्ट करते हैं ठीक जो अली नगर की संद्य होती है अली नगर की संद्य में समझिये की इन पे सिराजु दौला पे समझिये की आरोपित किया जाता है और इनको समझिये की बहुत इनके उकर लगाया जाता है इनके उपर तो सिराजु दौल दौला पे ये समझी क्या करते हैं उसको सिराजु दौला साहब इनको मानने से इंकार कर देते हैं ठीक मानने से इंकार कर देते हैं ठीक अब देखिए पहली घटना काल कोटरी की अली नगर की संधी ठीक फिर देखे जब वो मानने से इंकार कर देते हैं तो ये समझी ये कि फ तीसरी खटना प्लासी का यूद होता है ध्यान देजिए जब यूद्ध हो जगा तो कोई कաरण होगा ऐसे फालतों में कोई किसी से साथ यूद्ध करेगा नहीं क्योंकि किस सब कुछ का कुछ, कारड होता है, देखी कारड क्या था, कारड, क्लास्य के युद्ध का कारड क्या था? ढ्याम दिजिएगा, कारड था, कारड क्या था? कारड था अली नगर संध की अवहिलना सिराजु दौला दोरा अली नगर संध की अवहिलना और काल कोठरी की घटना मुक्ष कारड था ठीक इसमें होता क्या है इस युद में बस अब जान लेजिए इसमें समझिये की कलायू और सिराजु दौला के मद्ध होता है और समझिये की कलायू की जीत होती है जीत क्या होती है समझिये की जो इनके कारेकाल में पलासी में सिराजु दौला के समय जो समझिये की अमीन चंद होते है तो वो क्या करते है अमीन चन्द? और समझे अधिये के जाकर सिराज़れた दौला की हार होती है और कुछ दिन बाद उनकी मिर्त हो जाती है सिराज़ दौला की विजय को होती है कि किलाई की अब देखे इसी विजय के बाद मिर्जाफर को समझें कि सत्ता राजा नवाब बना दिया जाता है बंगाल का क्यों कि सर्थ रखा जाता है उससे कि वो रखता है कि अगर हम आपकी तरफ से लड़ जाएंगे इनको धोखा देढ़ेंगे सिराजो दौला का उनको हमें अप नवाब बना दे जिएगा तो नवाब उनको बनाया जाता है किसको मीर जाफर को इसके बाद ठीक तो मीर जाफर को समझे कि ये माना जाता है कि इनके गदार सिराजु दौला के जो गदार थे मीर जाफर थे अमीन चंद थे ठीक ये लोग थे और जो इनके साथ प्लासी में जो देजभग थे जो प्लास के यूद में यूदस् quartz में काउन से सिनापति सहीद होते हैं तो मीर्मदान ठिक अब देखे मेर्जाफर मेर्जाफर समझें की कलाईU को गिदड़ कहा जाता है ये कहा आ चुके हैं, बेदरा का यूद होता है, 1769 हिस्वी में, आम नोट करके लिक लिजीएगा, अंग्रेज वर्सेज डच, इसमें क्या होते हैं, अंग्रेज हारते हैं और डच जीतते हैं, ठिक, बेदरा का यूद, ठिक, अब देखिए, इस्ट्रा है, वांडिवास का यूद, 1760 हिस्वी में, इसमें क्या होता है, अंग्रेज सेना ने, अंग्रेज ने, ठिक, वर्सेज, फ्रांस, फ्रांस को बुरी तरह से पराजित कर देते हैं, अंग्रेज, इसमें अंग्रेज की जीत होती है, और फ्रांस की हार होती है, इसको आप नोट कर लिजीएगा, ठिक, अ बात ये देखते हैं अब इसके बाद देखिए क्या होता है इसके बाद जो होता है वो समझे कि बकसर का यूद होता है जो महतपूर है ठिक अब देखिए इसमें आपको जो जो समझे बंगार के नवाप थे ठिक अब देखिए बकसर का यूद बक्सर का यूद 22 अक्टूबर 1764 हिस्वी में ठिक 22 अक्टूबर 1764 हिस्वी में अब यह माना जाता है कि इस यूद के बाद ठिक इस यूद के बाद बक्सर के यूद के बाद क्या होता है कि अंग्रेज अपना पूर रूप से भारत में कमपनी अस्थापित कर देते हैं और अपना सासन अस्थापित कर देते हैं हाँ एक ची जानिएगा कि अली नगर की संदी जब हुई थी तो समझे कि अली नगर संदी में सबसे बड़ा काम जो हुआ भारत को सबसे अघात पहुचा था जो सिराजु दौला ने क्या किया कि अंगरेजों को सिक्के ढालने का अधिकार दे दिया यानि कि अगर कोशन आ जाए सिक्के ढालने का अधिकार अंगरेजों को किस संदी के अनुसार मिला है तो अली नगर संदी के अनुसार सिक्के ढालने का अधिकार किसको मिला है अंग्रेजों को, कमपनी को ठिक, अब आईए बकसर का यूद, बकसर का यूद होता है किसके किसके मत, अंग्रेज के मत अंग्रेज के मत और संयुक्त सेना के मत अब ध्यान देजेगा यहां पर सायुक्त सेना ठिक सायुक्त सेना अंग्रेज अंग्रेज की कौन थे ध्यान देजेगा अंग्रेज का नेतरुत कौन किसने किया था तो ये थे ये थे हेक्टर मुनरो हेक्टर मुनरो कि ये थे अब सायुक्त सेना में सायूत से ना करने तुर्थ कौन किया था ध्यान देजेगा बंगाल के नवाब बंगाल के नवाब मिर कासिम बंगाल के जो नवाब थे जो भग रहे थे इदर उदर मिर जाफर के डर से वो समझेए कि यही करते हैं अब देखिए अवद के नवाब इसमें अवद के कौन थे अवद के नवाब शुजावुद दौला ध्यान दौला कहां के थे नवाब बंगाल के थे शुजावुद दौला ठीक अवद के नवाब शुजावुद दौला बहुत इंपर्टेंट है ठीक इसको नोट कर सुझाओद दवला, अब देखिए, इस समय मुगल, मुगल सामराज, मुगल के नेता, शाह आलम दूती, अब देखिए, यानि शायुक्त से ना तीन लोग रहते हैं, बंगाल के नवाब, अवद के नवाब, मुगल सामराज, अब समझे कि हेक्टर मुनरो क्या करते हैं, तीनों लोगों को पराजित करके यह बिजेता हो जाते हैं, कौन, Hector Monroe अब ध्यान देजिएगा कि किसी को सौपा जाता है, जीतने के लिए किसी को सौपा जाता है राजर स्थापित करने के लिए, यह जीत लेते हैं, फिर जीत करके यहाँ से तुरंट इनको क्या करें? इंग्लेंड है चले जाते हैं अब ध्यान दिजिएगा, इनकी पराजे हो जाते हैं, याई बक्सर के विजेता हिक्टर मुन्रो जाते हैं, फिर देखी क्या होता है, यह से तुरंट लाड कलाईू भारत में आ जाते हैं, ठिक 1765 सुई में, तो उग्या करते हैं, इलहाबाद क संधी करते हैं इस दिखिए अभी बताएंगे इलहाबाद के संधी करते हैं तो इलहाबाद के संधी करने से समझे कि किसे किसे करते हैं अवद के नवाब से करते हैं और मुगल से करते हैं ध्यान दिजेगा तो मुगल से समझे कि जब करते हैं 12 अगस्ट से, इन मुगल से करते हैं 12 अगस्ट 1765 हिस्वी में ठिक, इन से करते हैं अवद के नवाप से करते हैं 16 अगस्ट 1765 में, ध्यान दिजीगा सबसे पहले मुगल से करते हैं तो मुगल से क्या करते हैं कि बंगाल, बिहार उडिसा ठीक बंगाल बिहार उडिशा की दिवाणी प्राप्त कर लेते हैं दिवाणी का तात्पर ए है कि अब राजस्व सुलने का अधिकार कंपणी को हो गया ठीक यही है ठीक न यही है ठीक फिर इसके बाद क्या होता है कि इसनी के कलाड कलायू के समय ही यही समझे भारत में दोयद सासन की अस्तापना कर देते हैं कौन कलायू 1765 से 72 तक दोयद सासन रहता है इसी दोयद सासन को दोयद सासन होता क्या था सुल्तान तो रहे नवाब तो रहेंगे बंगाल में लेकिन उहां का एक उपराजे पाल दो हुए तो एक दिवान रहता था और उसके देख रहे के लिए एक उप उप दिवान होता था ठीक तो बंगाल में दिवान चुना गया और बिहार में ध्यान देगा बंगाल में दिवान चुना गया और बिहार में अब इसी दोयद सासन को भारत में देखे ध्यान देगा भ वैससन के जनक लियोनेश कार्टिस है ठीक अब ध्यान दिजेगा बिहार बंगाल में अउपदिवान किसकुन बंगाल के उपदिवान जो थे बंगाल के उपदिवान थे मुहमम्मद रजा खान ठीक बंगाल के थे ठीक यह कई बार कोश्टन पुछा है बंगाल के कौन थे? मुहम्मद रजा खां, बिहार के कौन थे? राजा सिताब राए, यानि कि बंगाल के उपदिवान कौन थे? बंगाल के मुहम्मद रजा खां, और बिहार के उपदिवान कौन थे? राजा सिताब राए, ठीक? अब देखी, इसी दोयद सासन की समाप्ती, सत्रा सव बहत्तर इस्वी में वारेन हेश्टिंग द्वारा ध्वारेन हेश्टिंग द्वारा द्वायद सासन की समाप्ती होती है बहत्तर इस्वी में 1772 इस्वी में एक भारती इतिहासकार है केम पडिकर केम पडिकर केम पडिकर साहब इसी दोयद सासन को कहते हैं कि एक डाकूँ का राज है डाकूँ का राज है पडिकर पडिकर साहब कहते हैं केम पडिकर ये क्या कहते हैं डाकूँ का राज है डाकूँ का राज है और समझे एक ब्रिटिस समझे की लेखक है सर जॉन जॉब करनवाल करनवाल इस नहीं करनवाल वो क्या कहते हैं कि 1765 से ले करके 1784 इस वी तक समस्त विश्व में सबसे भरष्ट सासन इस समय था सर जॉब करनवाल साब कहते हैं कि 1765 से ले करके 84 इस वी तक जो कारेकाल थांगरेजों का भारत में इस सबसे भरष्ट था और डाकू का राज कहें कि हम पढ़िकर ठीक अब यहीं तक आपको सब कुछ हम बताते हैं ठीक आईए अब आईए जो बताये हैं आपको एक बार उसको कर ले देखिए बताये थे न देखिए यहाँ पर आपको पढ़ना आए मुगलों से सोतंतर राज मुगल से बताये थे मुगल सोतंतर हों के बंगाल के संस्थापक मुर्शीत कूली खाँ बता चुके थे मुर्शीत कूली खाँ ठीक अवद के संस्थापक शादत खाँ हाइदराबाद के संस्तापक चिलकिलीज या निजामुल मुल्क ठीक चिलकिलीज खा या निजामुल मुल्क फिर उसके बाद मैसूर पढ़ाना है सिख पढ़ाना है, मराठा पढ़ाना है इधर देखे, इधर मराठे भी है, सिवा जी को पढ़ाना है मैशूर है, हैदर अली टिपू सुल्तान को पढ़ाना है और शिख धर्म जो है, ठीक आईए, पहले हम देखते हैं इन तीनों राजियों को ठीक, इसमें से सबसे पहले बंगाल को बंगाल को देखिए हम सब कुछ बता चुके हैं ठीक, एक बार आप फिर लिखीत रूप से देखिए ठीक, संस्थापक मुर्शित कुली खां ठीक, मुर्शित कुली खां अब देखिए, 1717 से 1727 इस्वी तक क्या करते हैं, फरुक्सियर क्या करते हैं इनको बंगाल का दिवान नियुक्त करते हैं किसको, मुर्शित कुली खां को जो भी बताए हैं, फिर ये मुर्शित कुली खां दिवान तो कुछ इन तक बने राते हैं ठीक, लेकिन 24 में, 1724 इस्वी में बंगाल को स्वतंत्र राज बना देते हैं यानि कि मुगल से हट करके अपने आपको स्वतंतर राज की घुड़ा करते थे काउन, मुर्शित कुली खां किसके समय में? मुहम्मद शाह रंगीला के समय में जो समझे भारत में पुड़ रूप से जजिया कर हटाया थे काउन, मुहम्मद साह रंगीला अंतिम बार जजिया कर हटाने वाला बास्षा ध्यान देजिये और अवरंग जेव द्वारा सत्रस इसवी में मुर्शित कुली खां को बंगाल का शुबदार चुना गया था ठीक? और सत्रस और सत्रस इसवी फरुक्षियर द्वारा बंगाल का सुबदार बना दिया गया जो मुगल बास्षा का अंतिम सुबदार था ठीक? अंतिम सुबदार था अब देखिए राजधानी कौन? राजधानी राजधानी देखिए इनकी राजधानी पहले धाका में थी धाकाबास से मुर्सीदाबाद होती है मुर्शीदाबात कौन करता है तो मुर्शीद कूली खा करते हैं जो हम आपको बता चुके हैं मुर्शीद कूली खा करते हैं ठीक अब देखिए अब आईए सुजाओ दीन ठीक मुर्शीद कूली खा के बाद आते हैं उनके पुत्र सुजाओ दीन पुत्र क्या होते हैं समझें कि इनके दामाद रहते हैं मुर्षित कुली खां के देखें बंगाल के संस्तापक मुर्षित कुली खां इनके दामाद शुजाउद दिन अब ध्यान देजिएगा बंगाल में नवाब का पद धारण कने वाला पहला ब्यक्ति सुजाउद दिन है Very very most important question यानि कि पूछ दे पहले नवाब का ओन है बंगाल के तो सुजाउद दिन है ना कि मुर्शीत कूली खां मुर्शीद कूली का शुवेदार रहते हैं किसके मुगलों के तो चोरी से छल से सोतंतर राज की घोड़ा कर देते हैं ठीक आईए फिर सर्फराज खां सर्फराज खां सुजाउद दीन ध्यान देजीगा सुजाउद दीन नाम ले रहे हैं ना के सिराजुद दौला ना के सुजाउद दीन ठीक यह सुजाउद दीन है सुजाउद दीन का पुत्र सर्फराज खां सर्फराज खां ध्यान देजीगा तिसरे करेक्टर आ रहे हैं आपसे बताए ना पहले ही कि जितने करेक्टर एक जगह आते हैं वो character को आप एक जगह उसी page पे note कर लिजिए फिर उस character को देखिए आप फिर आपके लिए वो आसान हो जाएगा कि ये कहां के थे ये कहां के थे सर्फराज खां, सर्फराज खां कुछ भी नहीं हो ऐसा करते हैं जिनको हम याद करें अब देखिए, इसके बाद बनते हैं जो महत्यों के हैं, सिक्वेंस में तो हैं सर्फराज खां सिक्वेंस में भी हैं और समझिए कि ये भी हैं कि आप याद करें बंगाल के नवाब थे इसके बाद आते हैं अलिवर्दी खां अब ध्यान देजे बताया थे आपसे न मुगल बादसा को दो करोड रुपए देकर अपने पद को अस्थाई बना दिया है किन्तो उसने वार्शिक कर देना बंद कर दिया अब कोई घूस देकर के नोकरी पाएगा तो समझे ओ लाश्ट में किसी को नजराना थोड़ी देगा ठिक ओ एकी बार जो दे दिया हो दे दिया ये क्या करते हैं देखिए ये दो करोड रुपिया दे करके किसको देते हैं रुपिया इसमें मुगल बादसाब मुहम्मद शाह रंगिला को दो करोड रुपिया दे करके ये बंगाल के नवाब बनते हैं अलिवर्दी खाँ ठिक अलिवर्दी खाँ बंगाल के नवाब बनते हैं यानि ऐसे कोशचना जाए भूज दे करके या रिस्वत दे करके या दो करोड नजराना दे करके कौन समझिये की सासक बनता है तो अली वर्दी खा बनते है बंगाल के नवाब ठीक बंगाल के नवाब एक समझिये क्या करते हैं कि यूरोपियों की तुल्ना मधुमक्यों से करते हैं कौन अली वर्दी खा आपसे बताये थे न कि यूरोपियों की तुल्ना किसने मधुमक्यो समझे किमेंट करें गोता है कि यदि उन्हें यह न च्छेडा गाने दिया जाए तो शृह देगी और यदि चेडा जाये तो काट काट के काट काट के मार देंगी यह किसका कमेंट है शिराज ओ अलीवर्दी खांका की इसके संवंए में देखिए फिर क्या होता है 51 इस्वी में रगु जी गोसले मराठे सर्दार रगु जी से बंगाल पर आक्रमण किया और पलिडामता मराठों से 1750 इस्वी में संदिकर की उडिसा प्रांत ले लिए कौन? अलिवर्दी खां ठीक? और चौत भी लेने लगें ठीक? अब देखिए अलिवर्दी खां के उत्रादिकारी ठीक? अलिवर्दी खां के उत्रादिकारी अलिवर्दी खां के पास कोई पुत्र नहीं थे सिर्फ और सिर्फ बताये थे आप से तीन पुत्रियां थे ठीक? तो एक पुत्री का लड़का समझे कि सिराजु दौला हुआ हुआ ठिक सिराजु दौला हुआ अब ढाका घाका की बहन्जो थी इनकी ओ घसीटी बेगम थी अब बतायत थे आप अली वर्डी खा सिराजत दौला से कहे थे आप अपने मौसी से घसीटी बेगम से साउधान रहेगा क्यölker चीव्मてниग यह समझे अलिवर्दी खा की मिर्ट के बाद उसकी पुत्री का पूत्र यानि दोहित्र सिराजुद दौला यानि कि इनके नाती इनके नाती मंगाल के नवाब बनते हैं ठीक और सिराज दिन के तीन प्रमुक सत्रू थे वो सत्रू में घसीटे बेगम थे अंग्रेज थे जाने कि इनके मुझे सत्रों काउन थे अंग्रेज थे अब इनी के समय में क्या होता है जो हम आपको बता चुके है अब नोट कर लेज़ेगा मनिहारी मनिहारी का यूद किसके कारेकाल में लड़ा गया है तो आप एक नोट करके इंपोर्टेंट में इसको लिख लेज़ेगा मनिहारी का यूद अब तक तो माल ये वैसा कोश्चन नहीं पूछा है अगर पूछ दे तो आप उसको सही कर चेके मनिहारी का यूद 1756 इस वी में लड़ा गया था समझे कि इस यूद में शौकत अली को सिराजुद दौला सिराजुद दौला वही मतलब सिराज साड में नाम सिराज दिखा है ठीक सिराज ने पराजित करके माल डाला किसको शौकत अली को ठीक सौकत अली को माल डाला अब देखे 56 में रोग सब्तवर्सी यूद लड़ रहे थे सब्त वर्सी यूद्ध, घ्राम दिजएगा, करनाटक का जो तिरती यूद्ध है, करनाटक का तिरती यूद्ध जो है, अब इसको बताएंगे आगे, जब करनाटक पढ़ाएंगे तो, करनाटक का तिरती यूद्ध जो है, वो समझे सब्त वर्सी यूद्ध की है, रूप में अब देखिए देखिए ब्लैक होल की घटना आपको देखे सब कुछ बता चुके हैं ब्लैक होल की घटना या काल कोठ्री की घटना जो होती है 20 जून 1756 इस भी को होती है इसमें बताये थे ब्लैक होल में हाल वेल इसकी ब्याख्या करता काउन है आखों देखा वर्डन काउन किये थे तो हालवेल साब किये है हालवेल साब किये है यह समझिये कि 18 गुड़े 17.3 फुट का रूम रहता है ठेक न यानि समझिये कि जिसमें हम लोग रह रहे हैं जिसमें समझिये कि एक सिंपल रूम रहता है उसमें समझिये 146 लोगों को कैद करते हैं ठीक, 146 में समझिये समझिये की 123 लोग मर जाते हैं मातर 23 लोग सुबा जीवित रहते हैं इस जीवित में समझिये हालवेल भी हैं यही हालवेल आ करके समझिये की घटना का वड़न करते हैं किस से? अपने यहां समझे कि जो इस समय कलाईव हैं उनसे और समझे वाटसन से ठीक अब देखे प्लासी का यूद प्लासी का यूद इसके बाद बतायते हैं आपसे अली नगर की संधी होई थी इस काल कोठरी की घटना के बाद 9 फरावरी को 9 फरावरी 1757 को ठीक अली नगर की संधी होती है अली नगर की संधी अली नगर क्या होता है आपसे बतायत है कि जो सिराजु दौला रहते हैं इसका मतलब बंगाल का नाम कलकत्ता का नाम अली नगर कर देते हैं तो अली नगर की संधी होती है किसके किसके मद्ध होती है सिराज कि संधीका अउहिलना करते हैं अली अगर संधीका जब औवहिलना करते हैं सिराजोद दौला तो फिर क्या, अंग्रेज की विजय होती है ठीक इसमें डारेट कोश्चन बनता है कि अंग्रेजों का नेतिर तो कौन कर रहा था प्लासिक यूद्र में भारत का नेतिर तो कौन कर रहा था या बंगाल का नेतिर तो कौन कर रहा था ऐसे बनता है फिर उसके बाद इनका साथ कौन दिया किसका नवाप का तो साध्यत मीरमदान और मोहनलाल और समझे कौन गदारी करता है गदारी अमीन चंदनामा के ब्यापारी करता है और समझे की मीरजाफर करते हैं जगत सेट करते हैं ध्यान दिजीगा कि मुर्शीदावास से दूर भागी रथी मतलब गंगा के तटपर हुआ था युद ना होकर कर सड़े अंदर था ये तो बास सही है इस युद में पहले से ही सवधा हो चुका था तो जैसे पी-ई राबर्ट साब हैं ओ क्या कहें हैं पी-ई राबर्ट ये युद नहीं एक मात्र सवधा था थिक प्लासी का युद पी-ई राबर्ट साब कहें हैं प्लासी का युद एक विश्वास घात था थिक विश्वास घात था पी-ई राबर्ट साब कहें हैं थिक अब देखिए इसमें देखिए जिसमें नवाब के बिरूद मतलब नवाब सिराज के बिरूद सिनापती मिरजाफर जगत सेट मानिक चन सामिल थे युद में नवाब की पराजय हुई युद में नवाब मुरसीदाबाद भाग गए मिरजाफर के पुत्र मीरन ने सिराज की हत्या कर दे यानि कि मिर्जाफर ने फिर बाद में इनकी हत्या करवा दी किसकी? सिराजुत दौला की अब देखिए यहां पे हो गए इसलिए फिर उसके बाद इनसे आपसे बताय थे न कलाय उसे इनसे समझावता हुआ था कि आप हमको राज नवाब बनाएंगे तो हम आपसे मिल जाएंगे अब उनकी सारी खुफिया की जानकार यह दे दिये अब समझे की सेनापती थे जब सेनापती ही समझे की कुछ ना करे समझे जाकर मिल जाए तो राज को राज को दूबने से पतन से कोई नहीं बचा सकता फिर समझे इसलिए इनको कलायू का गीदर कहा जाता है फिर जो दौला के बाद मिरजाफर बंगाल का नवाब बनते है साथ में बंगाल के हिनरी, अब समझे बहुत हो नहीं है बहुत अच्छे थे, समझे बंगाल को बचाने के लिए बहुत कुछ करते हैं लेकिन यही नहीं, जब किस्मत फूटी हो, तो कुछ नहीं हाथ में आता है और समझे कि जब अपने ही लोग जा की दूसरों से मिल जाएं तो क्या कहना है उसमें ठीक अब देखिए मिर्कासिम नवाब बनते हैं इसके बाद ठीक अब देखिए क्या होता है मिर्कासिम नवाब बन गए तो मिर्कासिम को फिर क्या होता है फिर मिर्जाफर बनते हैं फिर मिरकासिम को हटा करके फिर मिरजाफर बनते हैं तो समझे कि फिर देखिए क्या होता है बकसर का यूद होता है आपको बता चुके हैं बकसर का यूद होता है इसमें देखिए अपडेट याद करिए 22 अक्टूबर 1764 हिस्वी को बकसर का यूद होता है समझे कि इस बक्सर के युद में हेक्टर मुनरो ने संयुक्त सेना को पराजित कर दिया संयुक्त सेना में कौन कौन थे ध्यान दिजिएगा संयुक्त सेना में अंग्रेजो के सेना में हेक्टर मुनरो और संयुक्त सेना में आपको बता चुके थे मिरकासिम अवद के मंगाल के सुजाओ दौला अवद के मिरकासिम बंगाल के मिरकासिम मिरकासिम मंगाल के ठिक मिरकासिम मंगाल के और शा आलम मुगल थे मुगल सामराज, शाह आलम जूती मुगल थे अब ध्यान दिजाए इस युद में क्या होता है हेक्तरन मुन्रो बीजेता होते हैं अब समझे कि 9 गंटे 10 गंटे में ये युद जीता गया अंग्रेज के दोरा और भारती की हार होती है अब इसी हार के बक्सर के युद के बाद समझे अंग्रेजों की पूर्ड रोप से भारत में इस्थित कदम इस्थित अच्छी हो जाती है पूर्ड रोप से अस्थापित हो जाते हैं किस युद के बाद बक्सर के युद के बाद अब देखे इसको तिरिगुट की पराजय हुई फिर देखे क्या होता है फिर जो पराजय के पस्चार देखे हम पराजय भी हो गए भारत पराजय भी हो गया अब समझे जो जीतता है उस सर्थ रखता है संदि करता है कि आप हमारे नुक्सान का भरपाई करिए कियόकि अब अंग्रेज भारत में मजबूत हो गए थे थिक, तो समझिये कि सर्त रखने के लिए समझे हेक्टर मुन्रो नहीं करते हैं लाड खलायू भारत में वापस आ जाते हैं 1775 PSV में लाड खलायू की पुना वापसी होती है तो वो समझे संधी करते हैं उस संधी का नाम इलहाबाद की संधी होती है इलहाबाद की दो संधियां करते हैं राबट कलायू देखिए राबट कलायू करते हैं इलहाबाद की दो संधियां होती है एक संधी होती है 12 अगस्त 1775 को पहली संधी अवद मुगल के वासा आलम दूतीर से तो उनसे समझे क्या करते हैं कि बंगाल, बिहार, उडिशा की दिवानी ले लेते हैं दिवानी ध्यान दिजेगा फरुक्सियर क्या किया था शाही फर्मान बस किया था कि दीन हजार मामूली रकम के बदले ब्यापार के लिए छुड़ दिया था फरुक्सियर अब यह क्या करते हैं कि दिवानी दे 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 हैं दिवानी मतलब भू राजव सोलने का अधिकार दे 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 हैं किसको? कलायो को अंग्रेजों को कमपनी को ठिक दिवानी में और समझे कि फरुक्सियर में बहुत अंतर है फरुक्सियर का शाही फर्मान में और शाह आलम दूती कि दिवानी में वो तो बस मामूली रकम फरुक्सियर क्या करते हैं नोट करके एक बार देख लेजिए फरुक्सियर का शाही फर्मान जो होता है 1777 इसवी में होता है ये क्या करते हैं कुछ रकम लेकर के बंगाल बिहार उडिशा से अंग्रेजों को ब्यापार करने में मदद करते हैं क्यों क्यों कर मुक्त ब्यापार करने की अनुमत ही दे देते हैं यानि कर ब्यापार जो होगा वो कर विहीन होगा बिना कर के ब्यापार करने की अनुमत ही कहन दिया था शाही फर्मान दोरा फरुक्सियर लेकिन बंगाल पिहार उडिशा की दिवाने कौन दे दिया तो शाह आलम दिती दे देते हैं कब 12 अगस 1765 इसवी को ठीक अब दूसरा दूसरी संधी किस्से होती है दूसरी संधी किस्से होती है यह कहवत है न यह देखे में होंगे कि जो लड़ रहा है ठीक बंगाल लड़ रहा है तो बंगाल के सासन से कोई नहीं अब तुम्हारी हिम्मद कैसे होई कि आ करके बंगाल का सहायता किये कलायू ने यह कहा कि अम्बेज ने यह कहें कि तुम्हारी हिम्मद कैसे होई इनसे कि क्यों आए लड़ने के लिए इनके एक साथ और अवद से कहा कि अवद के नवाब समझे कि सुजाओ दौला थी इनसे कहें कि क्यों आए लड़ने के लिए ठिक जब लड़े हो तो समझे कि हमें टैक्स दो कुछ तो दो हमारी छतपूर्ती का हो दो तो फिर क्या होता है कि समझे कि ये संदी समझे कि अवद के नवाब से होती है अवद के नवाब शुजाओ दवला से होती है अब देखें यहाँ पे संदी पर्थम संदी 12 अगस्त को कलायू शाह आलम ठिक कलायू शाह आलम से होती है ठीकak, शाह आलम दूतीस है और बंगाल के नवाब नजमुद दौला अब ध्यान दिजिएगा क्यों नजमुद दौला, क्यों कि मिर जाफर को हरा करके इसमझी के भेज दिये थे हरा दिये थे, फिर मिर जाफर को अधपस्त कर दिये तो नजमुद दौला को साशक बनाते हैं तो नजमुद दौला ध्यान दिजिएगा नोट करके लिख ले लिजिए बंगाल का नवाब नजमुद दौला अंग्रेजों के संरच्छड में बनने वाला पहला शाशक था पहला नवाब था अंग्रेजों के संद्छण में बनता है कौन नजमुद दौला पहली संदी देखिए मुगल से करते हैं तो मुगल बासा ने बंगाल बिहार उडिशा की दिवानी अंग्रेजों को दे दी यानि कि दिवानी का ताथ पर भू राजासो वह सोलने का अधिकार दे दिया इनको किसको एक्टर कलायू को कलायू को दे दिया को आलम द्योती मुगल दे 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 फिर देखिए क्या करते हैं आवड से खड़ा ध़ान दे ज़े हं अवद के नववाब से अवद से कड़ा तथा मानिक पूर जीले को लेकर मुगल बासा को दे दिया गया ध्यान दिजेगा जो अवद के नवाब सुजाऊद दवला से संदि करते हैं तो क्या करते हैं कि इनके पास कड़ा था इलहाबाद करियो मानिकूर इनसे ले करके अवद के नवाब से ले करके यह दे देते हैं मुगल सामराज शाह आलम दूति को दे देते हैं और देखें अंग्रेजों ने मुगल बासा को 26 लाख रुपए वार्सिक पेंसन देना सुनिश्चित किया यानि कि अब भारत में आप कुछ नहीं करेंगे अब सिर्फ हमारे पेंसनर बनके रह जाएंगे कोई रिटार्मेंट होता है को समझे पेंसन पर ही आसिरत रहता है यानि को कुछ नहीं करेंगे कर रहे हैं इनको समझे 26 लाख रुपए कि पेंसन के बदले यह समझे कि निजामत भी दे देते हैं निजामत का ताथ पर है तो अवद के नवाप सुजाउद दौला, ध्यानते जीएगा, कलाईव, अंग्रेत के कलाईव और सुजाउद दौला, अवद के नवाप से युद की छती 50 लाग रुपय लिया गया, सोचिये, सोचिये, अपने जिव से कलाईव कुछ नहीं इनको दीएं, जो 26 लाग रुप बहुत अच्छी तर से बता दी हैं अब देखिए बंगाल में दोयद सासन बंगाल में दोयद सासन के श्थाबना होती है ठीक, बंगाल में दोयद सासन की अस्थापना होती है ठीक न? ठीक, बंगाल में दोयद सासन अब ध्यान देजेगा भारत में दोयद सासन के संस्थापक ध्यान देजेगा भारत अगर ऐसे पोज़िशन कोछे भारत में 12 सासन के जनक या संस्थापक कौन है तो कलाईव है ठीक लेकिन सिर्फ वैसे कोशन बने कि 12 सासन का जनक किसे कहा जाता है तो लियोनिस कार्टिस को ठीक लियोनिस कार्टिस को ठीक दोएस सासन के जनक जनक कौन है? ध्यान दिजिएगा लियो या लियोनस कार्टीorship ठिक 12 साषन के एक जनक है लेकिन भारत में कौन है? कलायू है? ठिक अब ध्यान दिजिएगा 12 साषन कब से कब तक चलता है? 72 32 तक चलता है 65 से 72 तक ठिक अब इसको समाप्त कौन करता है ध्यान दिजेगा समाप्त को दोईसासन का ताथ पर आपसे बताये थे न दिवानी भी रहेगी और निजामत भी रहेगी प्राप्त कर लेते हैं ठिक याने की राजसु वसुलना भी अब इनके अधिकार में हो गया ठिक दिवानी के सिवा है ठिक आया समझ में दिवानी का मतलब होता है दिवानी जब प्राप्त करते हैं किस से सा आलम दूती से यानि भूराजसु सुलनी का अधिकार प्राप्त कर लेते हैं और निजामत भी प्राप्त कर लेते हैं यानि कि सायन ने बेवस्ता और न्याय बेवस्ता अब भारत के कोई नहीं करेगा, अब कौन करेगा नियाई बवस्ता, अब कौन करेंगे अंग्रेश करेंगे भारत में अपने हिसाब से करेंगे, अब इसके बाद क्या होता है कि भारत में समझे एक Supreme Court के अस्थाफना होती है, अब समझे की एक Regulating Act आता है ठीक, अब देखिए, दोयत सासन, बताय तैंने, दोयत सासन के अधिन, बंगाल में उपछ दिवान चुना गया, किसको? महम्मद रजा खा को, ध्यान देजिएका, दो उपछ दिवान चुने जाएंगे, ठीक, दो उपछ दिवान, कहा पहा? उपदिवान दो उपदिवान चुने गए कहाँ? अब ध्यान देजेगा एक बंगाल में अब दूसरे बिहार में अब ध्यान देजेगा बंगाल के उपदिवान कौन है? बंगाल के उपदिवान है मुहम्मद रजा खान मुहम्मद रजा खान ठिक और बिहार की कौन है राजा सिताव राय राजा सिताव राय सिताव राय बहुत इंपोर्टेंट है आप ध्यान देजिएगा ठिक अब दो लोगों को उपधिमाज चुना गया अब नवाब यहां पे रहेंगे लेकिन यहां पे समझेगी यह रहेगा ठिक अब देखिये वही लिखा है तिरपन लाख रुपय के बदले बंगाल के नवाब से निजामत का भी अधिकार ले लिया गए वही मतलब कानून बैवस्था का भी अधिकार अपने अंदर ले ले लेते हैं अंग्रेज ठिक अब देखिए देखिए बताये थे नहीं दिवान दो निवत की अब ध्यान देजिए बंगाल में रजा खां ठिक बिहार में रजा सिताब राय को दिवान निवत किया गया और उडिसा में दुरलब को राय दुरलब को बतायतना बंगाल बिहार उडिशा में जब दोयद सासन के अस्थापना होती है तो दोयद सासन के अस्थापना में आप देखिए जरूर याद करिएगा इसको याद हो जाएगा हम बता रहें कैसे याद होगा देखिए बंगाल क्या था मुसलिम प्राम था नवाब वहीं पर थे इसलिए यहां पर खान है रजा खान है बिहार क्या है हिंदू राज्य है थिक उस समय हिंदू राजी था तो यहां पर क्या है कौन है रजा सिताब राय है थिक उडिशा दुरलब राय दुरलब थे कि आपको कई बार कि के अम पड़िकर सहब डाकूं का राजे कहें हैं और जापकारणवाल सहब क्या कहें है 1765 से ले करके 1784 इस वी तक जो भारत में राझ चला था इस से भृष्ट किसी देश में नहीं चला थे, यानि भरष सासन था इस समय, जाब कारनवाल के हैं, अब देखिए अवद, बता चुके, अवद के संस्थापक, शादत खान थे, ठीक, अवद के संस्थापक, यही अवद, जो लखनव के बगल में, फैजाबाद, जिसकी राजधानी फैजाबाद है, आया सम अब देखिए, शादत खान, अवद के संस्थापक, शादत खान, कई बार बता चुके हैं, एक बता भी चुके हैं, ठीक, अब एक बार अब देख लिजिए, राजधानी फैजाबाद, उपादी बुरहान उल्मुल्क, बुरहान उल्मुल्क, किसकी, अब सादत खान, बु यही सुझाव दवला है जो समझे कि अंग्रेजों से उस में बकसर की युद में सामिल होते हैं अवद की तरब से और समझे पराजित होने के बाद समझे अवद की अंग्रेजों को 50 लाखर रूपए देते हैं उस संधी में इलहाबाद के संधी में ठिक अब समझे क्या पानी पत का तिर्थी यूद्ध आहमसा अबदाली का साथ दिया ध्यान दिजे यानि कि पानी पत का तिर्थी यूद्ध अगर कोश्चन आ जाए बहुत बड़ा कोश्चन है कि यह सामिल हुए थे की नहीं हुए थे यह शामिल हुए थे सुजाओ दवला फिर 65 में अंग्रेजों के विरुद बक्सर 64 में 1764 हिस्वी में अंग्रेजों के विरुद बक्सर का युद लड़े थे और समझेए कि इलहाबाद की संधी होई थी इलहाबाद की संधी के रोप में कलायू ने इनसे छटपूर्टी लिया 50 लाख रुपए और इनके यहां सायन ब्यवस्ता का खर्चा दे दिया कि आप अस्फुद दौला में बस यह जानिये कि जो लखनाओं में बड़ा इमामबाड़ा है यानि कि भूल भूलया ठिक बड़े इमामबाड़े की अस्थापना किस ने किया है तो अस्फुद दौला साब की है यूपी के दिरिश से यूपी के एकजाम से बहुत बड़ा कोश्चन है अस्फुद दौला इमामबाड़े के अस्थापना करते हैं अब देखिए शादत अलिखा क्या करते हैं कि समझिये कि शहायक संदी विलजली की शहायक संदी स्विकार कर लेते हैं अभी हम पढ़ाए भारत में सहायक संदी के स्विकार थे सायक संदी बताएंगे किसे किसे समझीच कि लाड़ वेल जली स सायक संधी करता है तो सब हम बताएंगे ठीक लाजी कि वाजिदलीक की कि आउध के अंतिम नवाब वाजी दलीस अब इनहीं की कारे कारे काल में हड़प नी जो भारत में हडप नहीं थी कि डलहाओ जी डलहाओ जी डलहाओ जी क्या करते हैं कि इन पे किसको वाजी दली सा के ऊपर एक केस लगाते हैं कि आप सही से सासन नहीं कर रहे हैं ठिक जैसे अभी देखिए कि आठकी 356 के अनुसर क्या होता है कि जब राष्टपरी सासन लगाया जाता है तो ये कि भी है ना कि हाँ आप सही से सासन नहीं कर रहे हैं तो राष्टपरी सासन लगा दिया जाता है ठिक तो ये भी समझे कि वाजी दली सा के ऊपर क्या होता है कि डलहाओ जी ये समझे कुशाषन का रोब करते हैं लगाते हैं कि आप सासन सही से नहीं कर पा रहे हैं इसलिए हम आपको अपने अधिन ले रहे हैं आपके उसको ठिक? तो यह समझे अवद का बिले कर लेते हैं ठिक? अवद के नवाब यह अंतिम नवाब थे अब इसी के समय कथक पतलब का नहीं है ठीक अब आईये देखिए वही जो बताए थे 1856 में जिम्स आउटरम की रिपोर्ट के आधार पर कुशाशन का आरोप लगा करके अवद को अंग्रेज सासन में मिला लिया गया ध्यान देखा अब तको किसंने मिलाया था लाड़ डलहाओजी जो भारत में हड़पनी थी हडपनी जो किया था खिक अब देखें हाइदरावाद बता चुक हाइदरावाद के संस्थापक चिन किलीज खार फ़रुक्सियर द्वरापatri और इनकी उपाज थी निजामुल्मुल्क दियान दिए चिनकिलिस खां भी दे सकता है यानि कि बंगाल मुर्षित कुली खां अवद साधत खां और हैदराबाद हैदराबाद निजाम निजामुल्मुल्क या चिनकिलिस खां ठीक अब देखिये यहाँ पे समझजे कि बहुत जएदा वह नहीं है आपको जो वह करना है ठीक न अब समझजे कि यहां से हैदराबाद से हम वह बताएंगे जो से हो जो कोष्टन समझे कि जब मैसूर है डिकना अब समझ रिधा को सामिल करता है तो अब समझे के आज समझे ऐले जो अकली क्लास होगी उसमें मराठा जो बचा था मराठा औरजए being वो दोनों समाप्त होगी अब समझे कि मराठा से भी question आता है अब समझे कि यहां से अब यहीं तक ठीक अब समझे कि अब आपका बहुत ज़्यादा नहीं बचा है इसके बाद क्या है मराठा के बाद समझे कि भुराजसो जैसे रायत अस्थाई, रायत वाड़ी, महल वाड़ी यो एक सिक्मेंस में चल लेंगे ठीक ना फिर उसके बाद 877 की क्रांती फिर समझे आपका आधा खतम फिर आधा आधुनिक भारत आपका समाप्त हो गया ठीक तो आज के लिए यहीं तक के लिए थाइंक यू सो मच